नमस्कार दोस्तों, मैं Kissabaaz walla लेकर आया हूँ विश्वविख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। कहानी का शीर्षक है फ़ैसला। उन दिनों हीरा लाल और मैं अक्सर शाम को घूमने जाया करते थे। शहर की गलियां लांघ कर हम शहर के बाहर खेतों की ओर निकल जाते थे। हीरा लाल को बातें करने का शौक था और मुझे उसकी बातें सुनने का। वह बातें करता तो लगता जैसे ज़िंदगी बोल रही है। उसके किस्से कहानियों का अपना फलसफाना रंग होता। लगता जो कुछ किताबों में पढ़ा है सब गलत है। व्यवहार की दुनिया का रास्ता ही दूसरा है। हीरालाल मुझसे उम्र में बहुत बड़ा तो नहीं है, लेकिन फिर भी उसने दुनिया देखी है। बड़ा अनुभवी और पैनी नज़र का आदमी है। उस रोज़ हम गलियां लांघ चुके थे और बाग की लंबी दीवार को पार कर ही रहे थे, जब हीरालाल को अपने परिचय का एक आदमी मिल गया। हीरालाल उससे बगलगीर हुआ, बड़े तपाक से उससे बतियाने लगा, मानो बहुत दिनों बाद मिल रहा हो। फिर मुझे संबोधन करके बोला, आओ मैं तुम्हारा परिचय कराऊं, यह शुक्ला जी हैं। और गदगद आवाज़ में कहने लगा, इस शहर में चिराग लेकर भी ढूंढने जाओ तो इनके जैसा नेक आदमी तुम्हें नहीं मिलेगा। शुक्ला जी के चेहरे पर विनम्रतावश हल्की सी लाली दौड़ गई। उन्होंने हाथ जोड़े और एक धीमी सी झेप भरी मुस्कान उनके होठों पर कांपने लगी। इतना नेक सीरत आदमी ढूंढे भी नहीं मिलेगा। जिस ईमानदारी से उन्होंने ज़िंदगी बिताई है, मैं तुम्हें क्या बताऊं। यह चाहते तो महल खड़े कर लेते, लाखों रुपए इकट्ठा कर लेते। शुक्ला जी और ज़्यादा झेपने लगे। तभी मेरी नज़र उनके कपड़ों पर गई। उनका लिबास सचमुच बहुत सादा था। सस्ते से जूते, घर का धुला पजामा, लंबा बंद गले का कोट और खिचड़ी मूछें। मैं उन्हें हेड क्लर्क से ज़्यादा का दर्जा नहीं दे सकता था। जितनी देर उन्होंने सरकारी नौकरी की, एक पैसे के रवादार नहीं हुए। अपना हाथ साफ रखा। हम दोनों एक साथ ही नौकरी करने लगे थे। यह पढ़ाई के फौरन ही बाद कंपटीशन में बैठे थे और कामयाब हो गए थे और जल्दी ही मजिस्ट्रेट बनकर फिरोजपुर में नियुक्त हुए थे। मैं भी उन दोनों वहीं पर था। मैं प्रभावित होने लगा। शुक्ला जी भी लजाते हाथ जोड़े खड़े थे और अपनी तारीफ सुनकर सिकुड़ते जा रहे थे। इतनी सी बात तो मुझे भी खटकी कि साधारण कुर्ता पजामा पहनने वाले लोग आमतौर पर मजिस्ट्रेट या जज नहीं होते। जज होता तो कोट पतलून होती, दो तीन अर्दली आसपास घूमते नजर आते। कुर्ता पजामा में भी कोई न्यायाधीश हो सकता है? इस झेप से विनम्रता प्रशंसा में यही बात रह गई कि शुक्ला जी अब कहाँ रहते हैं, क्या रिटायर हो गए हैं या अभी भी सरकारी नौकरी करते हैं। और उनका कुशल क्षेम पूछकर हम लोग आगे बढ़ गए। ईमानदार आदमी क्यों इतना ढीला ढाला होता है, क्यों सकुचता झेपता रहता है, यह बात कभी मेरी समझ में नहीं आई। शायद इसलिए कि यह दुनिया पैसे की है। जेब में पैसा हो तो आत्मसम्मान की भावना भी आ जाती है, पर अगर जूते सस्ते हों और पजामा घर का धुला हो तो दामन में ईमानदारी भरी रहने पर भी आदमी झेपता सकुचाता ही रहता है।
शुक्ला जी ने धन कमाया होता, भले ही बेईमानी से कमाया होता, तो उनका चेहरा दमकता, हाथ में अंगूठी दमकती, कपड़े घम घम करते, जूते चमचमाते, बात करने के ढंग से रोब झलकता। खैर हम चल दिए। बाग की दीवार पीछे छूट गई। हमने पुल पार किया और शीघ्र ही प्रकृति के विशाल आंगन में पहुंच गए। सामने हरे भरे खेत थे और दूर नीलिमा की झीनी चादर ओढ़े छोटी छोटी पहाड़ियां खड़ी थीं। हमारी लंबी सैर शुरू हो गई थी। इस माहौल में हीरालाल की बातों में अपने आप ही दार्शनिकता की पुट आ जाती थी। एक प्रकार की तटस्थता, कुछ कुछ वैराग्य सा, मानो प्रकृति की विराट पृष्ठभूमि के आगे मानव जीवन के व्यवहार को देख रहा हो। थोड़ी देर तक हम चुपचाप चलते रहे। फिर हीरालाल ने अपनी बाह मेरी बाह में डाल दी और धीमे से हंसने लगा। सरकारी नौकरी का उसूल ईमानदारी नहीं है, दफ्तर की फाइल है। सरकारी अफसर को दफ्तर की फाइल के मुताबिक चलना चाहिए। हीरालाल मानो अपने आप से बातें कर रहा था। वह कहता गया, इस बात की उसे फिक्र नहीं होनी चाहिए कि सच क्या है और झूठ क्या है, कौन क्या कहता है। बस यह देखना चाहिए कि फाइल क्या कहती है। यह तुम क्या कह रहे हो? मुझे हीरालाल का तर्क बड़ा अटपटा लगा। हर सरकारी अफसर का फर्ज है कि वह सच की जांच करे, फाइल में अंट संट तो नहीं लिखा गया है। न न न, फाइल का सच ही उसके लिए एकमात्र सच है। उसी के अनुसार सरकारी अफसर को चलना चाहिए, न एक इंच इधर न एक इंच उधर। उसे यह जानने की कोशिश नहीं करनी चाहिए कि सच क्या है और झूठ क्या है, यह उसका काम नहीं। बेगुनाह आदमी बेशक पीसते रहें। हीरालाल ने मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। इसके विपरीत मुझे इन्हीं शुक्ला जी का किस्सा सुनाने लगे। शायद इन्हीं के बारे में सोचते हुए उन्होंने यह टिप्पणी की थी। जब यह आदमी जज होकर फिरोजपुर में आया तो मैं वहीं पर रहता था। यह उसकी पहली नौकरी थी। यह आदमी सचमुच इतना नेक, इतना मेहनती, इतना ईमानदार था कि तुम्हें क्या बताऊं। सारा वक्त इसे इस बात की चिंता लगी रहती थी कि इसके हाथ से किसी बेगुनाह को सजा न मिल जाए। फैसला सुनाने से पहले इससे भी पूछता, उससे भी पूछता कि असलियत क्या है, दोष किसका है, गुनाहगार कौन है। मुलजिम तो मीठी नींद सो रहा होता और जज की नींद हराम हो जाती थी। अगर मैं भूल नहीं करता तो इसने अपनी माँ को वचन भी दिया था कि वह किसी बेगुनाह को सजा नहीं देगा। ऐसी ही कोई बात उसने मुझे भी सुनाई थी। छोटी उम्र में सभी लोग आदर्शवादी होते हैं। वह जमाना भी आदर्शवाद का था, मैंने जोड़ा। पर हीरालाल कहे जा रहे थे। आधी आधी रात तक यह मिसलें पढ़ता और मेज से चिपटा रहता। उसे यही डर खाया जा रहा था कि कहीं उससे भूल ना हो जाए। एक एक केस को बड़े ध्यान से जांचा करता था। फिर यूं हाथ झटक कर और सिर टेढ़ा करके, मानो इस दुनिया में सही क्या है और गलत क्या है, इसका अंदाजा लगा पाना कभी संभव ही न हो। हीरालाल कहने लगे, उन्हीं दिनों फिरोजपुर के नज़दीक एक कस्बे में एक वारदात हो गई और केस जिले के कचहरी में आया। मामूली सा केस था। कस्बे में रात के वक्त किसी राह जाते मुसाफिर को पीट दिया गया था और उसकी टांगें तोड़ दी गई थीं। पुलिस ने कुछ आदमी हिरासत में ले लिए थे और मुकदमा इन्हीं शुक्ला जी की कचहरी में पेश हुआ था। आज भी वह सारी घटना मेरी आंखों के सामने आ गई है।
अब जिन लोगों को हिरासत में ले लिया गया था, उनमें इलाके का जेलदार और उसका जवान बेटा भी शामिल था। पुलिस की रिपोर्ट थी कि जेलदार ने अपने लठैत भेजकर उस राहगीर को पिटवाया है। जेलदार खुद भी पिटने वालों में शामिल था। साथ में उसका जवान बेटा और कुछ अन्य लठैत भी थे। मामला वहां रफा दफा हो जाता अगर उस राहगीर की टांग न टूट गई होती। मामूली मारपीट की तो पुलिस परवाह नहीं करती, मगर इस मामले को तो पुलिस नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी। खैर, गवाह पेश हुए। पुलिस ने भी मामले की तहकीकात की और यही पता चला कि जेलदार ने उस आदमी को पिटवाया है और पीटने वाले राहगीर को अधमरा समझकर छोड़ गए थे। तीन महीने तक केस चलता रहा। हीरालाल कहने लगा, केस में कोई उलझन और कोई पेचीदगी नहीं थी, पर हमारे शुक्ला जी को चैन कहाँ। इधर जेलदार के हिरासत में लिए जाने पर, हालांकि बाद में उसे जमानत पर छोड़ दिया गया था, कस्बे भर में तहलका समझ गया था। जेलदार को तो तुम जानते हो ना, जेलदार का काम मालगुजारी उगाहना होता है और गांव में उसकी बड़ी हैसियत होती है। यूं वह सरकारी कर्मचारी नहीं होता। खैर, जब फैसला सुनाने की तारीख नज़दीक आई तो शुक्ला जी की नींद हराम। कहीं गलत आदमी को सजा न मिल जाए, कहीं कोई बेगुनाह मारा न जाए। उधर पुलिस तहकीकात करती रही थी, इधर शुक्ला जी ने अपने प्राइवेट तहकीकात शुरू कर दी। इससे पूछे, उससे पूछे। जिस दिन फैसला सुनाया जाना था उसके एक दिन पहले शाम को यह सज्जन उस कस्बे में जा पहुंचे और वहां के तहसीलदार से जा मिले। वह उनकी पुरानी जान पहचान का था। उन्होंने उससे भी पूछा कि भाई बताओ, अंदर की बात क्या है? तुम तो कस्बे के अंदर रहते हो, तुमसे तो कुछ छिपा नहीं रहता। अब जब तहसीलदार ने देखा कि जिला कचहरी का जज चलकर उसके घर आया है और जज का बड़ा रुतबा होता है, उसने अंदर की सही की सही बात शुक्ला जी को बता दी। शुक्ला जी को पता चल गया कि सारी कारस्तानी कस्बे के थानेदार की है, कि सारी शरारत उसी की है। उसकी कोई पुरानी अदावत जेलदार के साथ थी और वह जेलदार से बदला लेना चाहता था। एक दिन कुछ लोगों को भिजवा कर एक राह जाते मुसाफिर को उसने पिटवा दिया, उसकी टांग तुड़वा दी और जेलदार और उसके बेटे को हिरासत में ले लिया। फिर एक के बाद एक झूठी गवाही। अब कस्बे के थानेदार की मुखालफत कौन करे, किसकी हिम्मत। तहसीलदार ने शुक्ला जी से कहा कि मैं कुछ और तो नहीं जानता, पर इतना जरूर जानता हूं कि जेलदार बेगुनाह है, उसका इस पिटाई से दूर दूर का भी कोई वास्ता नहीं। वहां से लौटकर शुक्ला दो एक और भी जगह गया। जहां गया वहां पर उसने जेलदार की तारीफ सुनी। जब शुक्ला जी को यकीन हो गया कि मुकदमा सचमुच झूठा है, तो उसने घर लौटकर अपना पहला फैसला फौरन बदल दिया और दूसरे दिन अदालत में अपना नया फैसला सुना दिया और जेलदार को बिना शर्त रिहा कर दिया। उस दिन वह मुझे क्लब में मिला। वह सचमुच बड़ा खुश था। उसे बहुत दिन के बाद चैन नसीब हुआ था। बार बार भगवान का शुक्र कर रहा था कि वह अन्याय करते करते बच गया, वरना उससे एक बहुत बड़ा पाप होने जा रहा था। मुझसे बहुत बड़ी भूल हो रही थी। यह तो अचानक ही मुझे सूझ गया कि मैं तहसीलदार से मिलने चला गया, वरना मैं तो अपना फैसला लिख भी डाला था, उसने कहा।
हीरालाल की बात सुनकर मैं सचमुच प्रभावित हुआ। अब मेरी नज़रों में शुक्ला जी सस्ते जूतों और मैले कपड़ों में एक ईमानदार इंसान ही नहीं था, बल्कि एक गुर्दे वाला, जिंदा दिल और जीवट वाला व्यक्ति था। उसने बाग की दीवार के पास खड़ा देखकर जो अनुकंपा सी मेरे दिल में उठी थी, वह जाती सी रही और मेरा दिल उसके प्रति श्रद्धा से भर उठा। हमें सचमुच ऐसे ही लोगों की जरूरत है जो मामले की तह तक जाएं और निर्दोष को आंच तक ना आने दें। खेतों के मेड़ों के साथ साथ चलते हम बहुत दूर निकल आए थे। वास्तव में उस सफ़ेद बूथ तक जा पहुंचे थे जहां हम अक्सर दूसरे रास्ते से मुड़ने लगते हैं। फिर जानते हो क्या हुआ? हीरालाल ने बड़ी आत्मीयता से कहा। कुछ भी हुआ हो, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है कि आदमी जीवट वाला और ईमानदार है, अपने उसूलों का पक्का रहा। सुनो सुनो, एक उसूल जमीर का होता है तो दूसरा फाइल का। हीरालाल ने दानिशमंदों की तरह सिर हिलाया और बोला, आगे सुनो। फैसला सुनाने की देर थी कि थानेदार तड़प उठा। उसे तो जैसे सांप ने डस लिया हो। चला था जेलदार को नीचा दिखाने, उसे तो उल्टे लेने के देने पड़ गए थे। पर वह भी पक्का घाक था। उसने आओ न देखा ताव, सीधा डिप्टी कमिश्नर के पास जा पहुंचा। जहां डिप्टी कमिश्नर जिले का हाकिम होता है, वहां थानेदार अपने कस्बे का हाकिम होता है। डिप्टी कमिश्नर से मिलते ही उसने हाथ बांध लिए कि हुजूर मेरी इस इलाके में तब्दीली कर दी जाए। डिप्टी कमिश्नर ने कारण पूछा तो बोला, हुजूर इस इलाके को काबू में रखना बड़ा मुश्किल काम है। यहाँ चोर डकैत बहुत हैं, बड़े मुश्किल से काबू में रखे हुए हूँ। मगर हुजूर जहाँ जिले का जज ही रिश्वत लेकर शरारती लोगों को रिहा करने लगे, वहाँ मेरी कौन सुनेगा? कस्बे का निजाम चौपट हो जाएगा। और उसने अपने ढंग से सारा किस्सा सुनाया। डिप्टी कमिश्नर सुनता रहा। उसके लिए तो यह पता लगाना कौन सा मुश्किल काम है कि किसी अफसर ने रिश्वत ली है या नहीं, कब ली है और किससे ली है। थानेदार ने साथ में यह भी जोड़ दिया कि फैसला सुनाने के एक दिन पहले जज साहब हमारे कस्बे में तशरीफ़ लाए थे। डिप्टी कमिश्नर ने बड़े सोच विचार कर कहा कि अच्छी बात है, हम मिसल देखेंगे, तुम मुकदमे की फाइल मेरे पास भिजवा दो। थानेदार की बाछें खिल गई। वह चाहता भी यही था। उसने झट से फिर हाथ बांध दिए कि हुजूर एक और अर्ज है, मिसल पढ़ने के बाद अगर आप मुनासिब समझें तो इस मुकदमे की हाई कोर्ट में अपील करने की इजाज़त दे दी जाए। आखिर वही हुआ जिसकी उम्मीद थी। डिप्टी कमिश्नर ने मुकदमे की मिसल मंगवा ली। शुरू से आखिर तक वह मुकदमे के कागजात देखा गया, सभी गवाहियां देखा गया, एक एक कानूनी नुक्ता देखा गया और उसने पाया कि सचमुच फैसला बदला गया है। कागजों के मुताबिक तो जेलदार मुजरिम निकलता था। मिसल पढ़ने के बाद उसे थानेदार की यह मांग जायज लगी कि हाईकोर्ट में अपील दायर करने की इजाज़त दी जाए। चुनाचे उसने इजाज़त दे दी। फिर क्या, शक की गुंजाइश ही नहीं। डिप्टी कमिश्नर को भी शुक्ला की ईमानदारी पर संदेह होने लगा। कहते कहते हीरालाल चुप हो गया। धूप कब की ढल चुकी थी और चारों ओर शाम के अवसादपूर्ण साए उतरने लगे थे। हम देर तक चुपचाप चलते रहे।
मुझे लगा मानो हीरा लाल इस घटना के बारे में न सोचकर किसी दूसरी ही बात में सोचने लगा है। ऐसे चलती है व्यवहार की दुनिया, वह कहने लगा। मामला हाईकोर्ट में पेश हुआ। हाईकोर्ट ने जिला अदालत के फैसले को रद्द कर दिया। जलदार को फिर से पकड़ लिया गया और उसे तीन साल की कड़ी कैद की सजा मिल गई। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में शुक्ला पर लापरवाही का दोष लगाया और उसकी न्यायप्रियता पर संदेह भी प्रकट किया। इस एक मुकदमे से ही शुक्ला का दिल टूट गया। उसका मन ऐसा खट्टा हुआ कि उसने जिले से तब्दीली करवाने की दरख्वास्त दे दी और सच मानो उसके एक फैसले के कारण ही वह जिले भर में बदनाम भी होने लगा था। सभी कहने लगे, रिश्वत लेता है। बस इसके बाद पाँच छः साल तक वह उसी महकमे में घिसटता रहा। इसका प्रमोशन रुका रहा। इसलिए कहते हैं कि सरकारी अफसर को फाइल का दामन कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। जो फाइल कहे वही सच है, बाकी सब झूठ है। अंधेरा घिर आया था और हम अंधेरे में ही धीमे धीमे शहर की ओर लौटने लगे थे। मैं समझ सकता हूँ कि शुक्ला के दिल पर क्या बीती होगी और वह कितना हतबुद्धि और परेशान रहा होगा। वह जो न्यायप्रियता का वचन अपनी माँ को देकर आया था, फिर फिर क्या हुआ? जजी छोड़कर शुक्ला जी कहाँ गए? अध्यापक बन गया और क्या? एक कॉलेज में दर्शन शास्त्र पढ़ाने लगा। सिद्धांतों और आदर्शों की दुनिया में ही एक ईमानदार आदमी इत्मीनान से रह सकता है। बड़ा कामयाब अध्यापक बना। ईमानदारी का दामन इसने अभी भी नहीं छोड़ा है। इसने बहुत सी किताबें भी लिखी हैं। बढ़िया से बढ़िया किताबें लिखता है, पर व्यवहार की दुनिया से दूर, बहुत दूर। धन्यवाद।